हेलो, तो देखिएगा ये आज जो है BHIE 142, ठीक है, चैप्टर नंबर इसका जो फर्स्ट है जापान का इतिहास। चैप्टर नंबर फर्स्ट की अगर मैं बात करूँ 1.2 जो है पूर्व एशिया और इसके पड़ोसी, उसके बाद जापान का भौगोलिक वातावरण, नेक्स्ट जो जापान इतिहास के अध्ययन के दृष्टिकोण, इसके बारे में मैंने आपको जो कल की क्लास थी पार्ट वन जो था उसमें मैंने बता दिया था फर्स्ट क्लास में। आज ये सेकंड क्लास है और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्लास है। जो कल वाली क्लास थी वो भी बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि उससे आपको जापान के बारे में पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा। आज की जो क्लास है ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इसमें आज जो हम पढ़ेंगे जापान इतिहास में कालावधिकरण, यानी जापान का जो इतिहास है उसमें कालावधिकरण, यानी आपने जैसे देखा होगा ना भारत का जो इतिहास है, जैसे हमने एशियंट, मिडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री में उसको डिवाइड कर रखा है ना, उसी प्रकार से जापान का जो इतिहास है उसमें कैसे कालावधिकरण किया गया है। नेक्स्ट जो 1.6 रहेगा बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आता भी है, शास्त्रीय जापान का निर्माण, यानी जापान का निर्माण कैसे शास्त्रीय जापान। 1.5, 1.6 इसको देखेंगे इन दोनों पॉइंटों को, और साथ ही साथ उसके साथ जो एक अगला पॉइंट हमें देखेंगे ही दोएसी, एक सामान्य जन से जो जापान का शासक बना, और लास्ट में जो बहुत इंपॉर्टेंट देखेंगे तु, तोकुगावा की शक्ति का उद्भव। इसको थोड़ा इंपॉर्टेंट में रखिएगा, आगे जो चैप्टर जैसे जैसे बढ़ेगा हम तोकुगावा शासन को भी पढ़ेंगे क्योंकि एक एग्जाम में बहुत पूछा जाता और आता भी है, ठीक है। तोकुगावा शासन क्या था या उसके बारे में, ठीक है। जैसे आप इतिहास में हमारे यहाँ पढ़ते जैसे मौर्य काल है, गुप्त काल है या दिल्ली सल्तनत काल है, उसी प्रकार से वहाँ पर तोकुगावा शासन काल है, ठीक है, जापान का इतिहास है, ठीक है। देखो एक चीज़ मैं बता दूं आप सबको, यहाँ पर जापान का इतिहास पढ़ना है तो यहाँ पर कुछ नाम होंगे या कुछ नेम ऐसे होते हैं जिनको प्रोनाउंसिएशन करना थोड़ा अटपटा होगा या थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसलिए ये जो नाम होते हैं आप इनको बार बार प्रोनाउंसिएशन कीजिए, बार बार बोलिए, ताकि आपको थोड़ी हैबिट पड़ जाए, क्योंकि नाम थोड़े थोड़े डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि सारे जापानी जापानीज नाम है या जापानी नाम है, नाम से थोड़ा आपको हो सकता है कि इसमें थोड़ा या बोलने में या प्रोनाउंसिएशन करने में, उच्चारण करने में उसमें थोड़ी दिक्कत हो, आप किसी को भी हो सकती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें 1.5 ओपन कर लीजिए, ठीक है। 1.5 इससे पहले मैं पढ़ा चुका हूँ कल वाली क्लास में, ठीक है। सबसे पहले 1.5 में क्या, जापानी इतिहास में काल अवधिकरण, यानी जापान का जो इतिहास है उसको किस प्रकार से अलग-अलग समय या काल में बांटा गया है। देखिएगा शासक राजवंशों के आधार पर जापानी इतिहास के प्रमुख राजनैतिक वर्गीकरण। क्या कह रहे हैं कि शासक और जो राजवंश हैं उनके आधार पर जापान के इतिहास को वर्गीकरण किया गया, वर्गीकरण पर अनेक तरह के सवाल उठाए गए हैं। तो भाई जापान का जो इतिहास है, जो जिन्हें राजवंशों के आधार पर बांटा गया था या प्रमुख वर्गीकरण, उस पर कई तरह के सवाल उठाए गए। मानक राजनैतिक विभाजन यानी हियान सत्रह सौ चौरानवे से ग्यारह सौ अस्सी के साथ शास्त्रीय काल है। यानी जापान में जो पहला काल निर्धारण है, अगर आप उसकी मैं बात करूं, जापान में जो मानक राजनीतिक विभाजन है, सबसे पहले जापान का जो है, जैसे हमारे यहाँ पर गुप्त काल, मौर्य काल, वैसे जापान में ही यान है जो सत्रह सौ चौरानवे से ग्यारह सौ अस्सी के साथ जापान में शास्त्रीय काल है, जो अपनी विशिष्ट विशेषताओं के साथ जापानी सभ्यता के शिखर को चिन्हित करता है। ठीक है, पहला कौन सा जापान में जो कालावधिकरण पहला क्या भैया, हियान है, याद रखना क्या है, हियान। ठीक है, कब से, सत्रह सौ चौरानवे से ग्यारह सौ अस्सी तक चलेगा। ठीक है, इसके बाद योद्धा योद्धा जनों की सरकार और कामकुरा के जो है बाकुफो, बाकुफू जो है, बाकुफू जो है कामकुरा और जो बाकुफू है वह ग्यारह सौ पचासी से तेरह सौ तैंतीस तक चलता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, कब से कब तक चलता है, तक छोटी अवधि के लिए केम्बू पुनर्स्थापना में शाही शक्ति के, केमू, केमू, केम्बू जो है ये कब से कब तक चलता है, तेरह सौ तैंतीस से तेरह सौ छत्तीस तक का सब। फिर सत्ता में फिर एक योद्धजन के परिवार यानी आगे चल करके फिर आगे आप देखोगे बाकाकू, फिर जो होता है तेरह सौ छत्तीस से लेकर के सत्रह सौ छिहत्तर के पास चली गई। सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर के सोलह सौ तीन की अवधि में दमाइयों घरानों का उदय हुआ, जिन्होंने जापान के बड़े भूभाग को नियंत्रित करना शुरू कर दिया था। उस समय दमाइयों के बीच सैन्य संघर्षों को उभरने वाला वह प्रमुख प्रमुख जो राजवंश था, हम हम उसको कह सकते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर आप देखेंगे हिदोयसी और फिर तुकुगावा शासन आता है, जिन्हें तुकुगावा शासन की स्थापना बोली जाती है। तो यहाँ पर जो शासन काल बताए गए हैं ना, इनको आपको ध्यान रखने पड़े। हियान, बाकुफू, ठीक है, ये जो यहाँ पर फिर अगर आप देखेंगे तो शाही शक्ति को लेकर के बताया गया है, फिर बाकाफू चलता है और आग लास्ट में हिदोयसी और तुकुगावा शासन काल आता है। इस प्रकार से जापान में जो इतिहास को इस प्रकार से बांटा गया है। आगे देखिए, आधुनिक काल जो 1868 में आता है, यानी जापान का जो आधुनिक काल है, ठीक है, जापान में जो आधुनिक इतिहास है वह सॉरी 1868 में आता है, जब एक क्रांति ने जापान में आधुनिक राष्ट्रीय राज्य को बदल दिया। इस व्यापक वर्गीकरण को कई तरीकों से परिभाषित किया गया, लेकिन अभी यह प्रचलित है। यानी जापान का जो आधुनिक काल है, जापान का जो ये आधुनिक इतिहास है कब से चलता है? 1800 यानी 1868 से माना जाता है। ओके, आगे देखिएगा नेक्स्ट क्या है, इसमें क्या है देखिएगा, पारिस्थितिक जो राजनीतिक घटनाओं की विभाजन रेखाओं का उपयोग करने की बजाय, यानी जैसे जैसे जापान में परिस्थितियां चेंज होती हैं उस प्रकार से उसका उपयोग करने की बजाय मनुष्य और उसके पर्यावरण के बीच प्रमुख संबंधों को देखती हैं। जापानी इतिहास को व्यापक रूप से देखने का एक तरीका, देखो जापान का जो इतिहास है वह घटनाओं के आधार पे नहीं इतिहास को बांटा गया है, या भाई कोई घटना हो गई, कोई राजनीतिक घटना हो या युद्ध उद्ध हो गया उसके आधार पे नहीं, बल्कि जापान का जो इतिहास भैया मनुष्य और पर्यावरण का संबंध कैसा है, यानी नेचर और ह्यूमन का रिलेशन कैसा है, उस आधार पे कह सकते हो कि वहाँ के इतिहास को बांटा गया, कहा गया है। इतिहासकार टोडोमोन ने जापान के इतिहास को तीन भागों में बांटा, यानी जापान का जो इतिहास है कितने भागों में, इस बात को ध्यान रखना, जापान के इतिहास को तीन भागों में बांटा गया। कितने भागों में? तीन भागों में। पहला जो है, पहला जो भाग है देखिए, भोजन के घुमंतु और कृषक औद्योगिक, यानी भोजन के, आपने तो कहा ना भाई कि भोजन के लिए जो जिन्हें हम घुमंतु भी बोलते हैं या जो थे और कृषक औद्योगिक के रूप में। दूसरा, भोजन के लिए घुमंतु अवधि उस समय थी जब लोग प्राकृतिक रूप से भूमि से स्वयं उत्पन्न होते थे, उसी पर जीते थे। यानी पहला जो काल बांटा गया जापान का इतिहास, जैसे आपने सुना कि हमारे देश में भैया हड़प्पा है या हम उसको कहते हैं, तो पहला जो जापान का इतिहास है भोजन के लिए, जो आपने कहा भाई जो मनुष्य का समाज था पहले क्या जंगलों में रहता था, वहाँ का कंदमूल खाता था या जानवरों का शिकार करके वह जीवित रहता था। तो पहला जो जापान का इतिहास है तीन भागों में, फर्स्ट कह सकते हैं भोगन भोजन के लिए जो घुमंतु थे या जिनको हम कह यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते रहते थे, कृषक और औद्योगिक था। भोजन के लिए घुमंतु अवधि उस समय जो प्राकृतिक रूप से स्वयं उत्पन्न होते थे उसी पर जीते थे। अरे भाई जब हाँ अगर मैं बात करूं जो हमारा समाज था जिसको हम बात करते हैं घुमंतु समाज, या कह सकते हैं कि जो रहते थे जंगलों में रहते थे, निवास करते थे, ये किस पर जीवित थी भाई? जंगल में जो होता था एक कंदमूल खा लेते थे या जो चीज़ें होती थी उन्हीं पर जीवित थे। और यह लगभग 420 बीसी तक रहा होगा। यानी जापान का जो पहला इतिहास है उस शताब्दी को बोला जाता है जहां पर मनुष्य जंगलों में शिकार करके रहता था, इसको 420 बीसी तक माना जाता है। आरंभिक जोमो, जोमो जो आ, क्या है जोमो 1400 से 300 बीसी और यायोई 350 बीसी से 250 संस्कृतियों को शामिल करेगा, यानी ये जापान का पहला है। दूसरा जो, दूसरी जो अवधि जापान में मानी जाती है, दूसरी अवधि कृषक के उपयोग से चिन्हित होती है। हालांकि इसके कई उपचरण हैं। कृषि का विकास मक, मकबरा संस्कृति यानी 250 से 538 की अवधि में हियान राजवंश में शास्त्रीय जापान से शुरू होता है। ठीक है, एक मिनट रुकिएगा। यहाँ पर जो बता रहे हैं, देखो दूसरी जो अवधि है कृषि के उपयोग को चिन्हित करती है। देखो जापान का जो पहला इतिहास है जिसको बांटा गया भाई, पहला जो काल अवधि मानी जाती है कि जिसमें लोग जंगलों में रहते थे, शिकार करते थे, और जो हम कह सकते हैं कि जो भूमि पर उत्पन्न होता था या जो फलों कंदमूल जो होते थे, जानवरों का शिकार करके रहते थे। दूसरा जो जापान का इतिहास कह सकते हो वहाँ से स्टार्ट होता है जहाँ से कृषि के उपयोग की शुरुआत होती है या एग्रीकल्चर को चिन्हित करती है। और जापान में कृषि का विकास मक मकबरा संस्कृति से की अवधि से यानी हियान राजवंश के शास्त्रीय काल से शुरू हो जाता है, लेकिन यह बारहवीं शताब्दी तक अधिक गहन हो जाती है, जब कामकुरा और तोकुगावा काल के दौरान सत्ता योद्धा वर्ग के पास चली गई। यानी कह सकते हो कहाँ तक चले, बारहवीं शताब्दी तक चलता है। ठीक है, और एक कब तक चलता है, तोकुगावा शासन काल तक चलता है, जब योद्धा वर्ग के पास शक्ति चली जाती है। ये दूसरा चरण था। ठीक है, तीसरा यानी थर्ड फेज, तीसरा चरण 1890 के आसपास शुरू होता है। यानी जापान का जो तीसरा कालावधि जो बांटी गई, तीसरा चरण कब से, 1890 से स्टार्ट होता है, यानी 1819 से शुरू होता है। क्योंकि औद्योगिक समाज जैसा कि टोटमैन कहते हैं कि मृतकों के कारनामों पर विकसित होता है। दूसरे शब्दों में समाज अब न केवल इस पर चलता है बल्कि प्रकृति क्या उत्पन्न कर रही है बल्कि उसका उपयोग भी करता है, जो पहले की समय अवधि में इसका उत्पादन करता था। दूसरे शब्दों में टोटमैन का तर्क है कि यह प्राकृतिक संसाधनों को नष्ट कर रहा है जिसको प्राकृतिक प्रकृति द्वारा संग्रहित किया गया था, जैसा कि जीवाश्म ईंधन और संग्रहित संग्रहित संसाधनों का उपयोग करता है। देखो तीन भागों में जापान के इतिहास को बांटा गया है। यहाँ से थोड़ा मैं थोड़ा ध्यान रखना क्योंकि लिखने वाला बात यही पर है। जापान को तीन भागों में बांटा गया। पहला कह सकते हो कि घुमंतु और कृषक औद्योगिक जो समाज था घुमंतु था, और एक कपसक था 420 तक, ठीक है, 420 तक आया, ठीक है। और जापान का जो दूसरा अवधि है इतिहास में जो बांटा गया है वह कृषि के उपयोग से, यानी जब भाई जापान के लोगों ने खेती की या खेती करना स्टार्ट किया वहाँ से ये स्टार्ट होती है, ठीक है। इसको इसके कई सारे उपचरण जिसमें मकबरा संस्कृति है जो कृषि करती थी या खेती करती थी, यह बारहवीं शताब्दी तक रहा या इसके बाद गहन खेती और कामकुरा और तोकुगावा काल तक रही।
ठीक है, और फिर योद्धाओं के पास चले गए। जापान का जो तीसरा चरण का इतिहास माना जाता है वह 1990 के आसपास से माना जाता है, जब कह सकते हो कि जब वो जो समाज था यानी उत्पादक समाज था, यानी प्रोडक्शन और क्रांति बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपको पता होगा 1990 के आसपास अगर आप देखोगे तो औद्योगिक क्रांति और दुनिया भर की सारी चीज़ें हो गई थी और जापान बहुत विकास कर गया था, या कह सकते हो संसाधनों का बहुत ज़्यादा प्रयोग होने लग गया। 1990 के बाद क्या होता है, जापान का तीसरा चरण माना जाता है। ये तीन पार्ट आपको बताना है, जापान के इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है, जिसको मैंने आपको बताया कि तीन कौन-कौन से भाग थे। उसके बाद हमारा जो चैप्टर है 1.6 जो है शास्त्रीय जापान का निर्माण, ये एग्जाम में आ भी चुका है और ये आपके लिए इम्पोर्टेंट भी होगा, ठीक है, ध्यान से सुनना। सत्ता सॉरी सात सौ चौरानवे में यमा, यमातो राज्य ने, कौन सा राज्य है, यमातो, ठीक है, यमातो क्या भैया राज्य है वहाँ का, इस जापानी, तो जापान के इतिहास में ऐसे ही नाम आएंगे, ठीक है। सत सात सौ चौरानवे में यमातो राज्य, जैसे हम बोलते हैं कि जैसे मुगल वंश बोलते हैं ना, या जैसे कई बार आप सब जैसे इंडियन हिस्ट्री पढ़ते होगे तो उसमें आता है ना अलग अलग टाइप से, तो इसमें वहाँ पर यमातो है, ठीक है। सत्रह सौ चौरानवे में यमातो राज्य ने हियान में अपनी राज, हियान क्या है, एक शहर है हियान, ये जो यमातो राज्य था इसने क्या किया, सात सौ चौरानवे में अपनी राजधानी हियान बनाई। यह जापान में शास्त्रीय युग के रूप में देखा जाने लगा, यानी जापान का एक नया युग शुरू होता है के रूप में देखा जाने लगा। कब से भैया, सात सौ चौरानवे में, सात सौ चौरानवे, ठीक है, देखिएगा। और समय की शुरुआत को चिन्हित करता है जब जापानी सभ्यता की केंद्रीय मुख्य विशेषताएं बन गई। हियान की अवधि सीमा जो थी वह सात सौ चौरानवे से जब हियान कायो में राजधानी का निर्माण किया से लेकर के अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ पचासी तक चली, जब यो, सत्ता योद्धाओं की सरकारों को हस्तांतरित हो गई। 400 वर्षों की यह लंबी अवधि तक जापानी इतिहास में मानक विभाजन, यानी कह सकते हैं जापानी अवधि में यह सबसे लंबा मानक विभाजन का इतिहास माना जाता है। कौन सा भैया, सात सौ चौरानवे से लेकर के, ध्यान रखना, सात सौ चौरानवे से लेकर के ग्यारह सौ पचासी तक चलता है। राज्य कौन सा था जापान में, यमातो राज्य था, जिसकी राजधानी क्या थी, हियान थी। क्लियर। आगे देखो, यह वह समय था जब बौद्ध धर्म के मध्य से चीनी प्रभाव, यानी जापान में ये यह वह समय था जब बौद्ध धर्म के प्रभाव से चीन प्रभावित रहा। आप सबको पता होगा कि चीन में बौद्ध धर्म गया। कल के इतिहास में भी मैंने आपको पढ़ाया था कि जापान पर चीन का प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा है, चीन के भाषा का, चीन के विचारों का जापान पर बहुत ज़्यादा प्रभाव। यह वह समय था भैया जब बौद्ध धर्म क्या था, बौद्ध धर्म के माध्यम मा, जो बौद्ध धर्म का प्रभाव था चीन पर बहुत ज़्यादा रहा, ठीक है।
अवशोषित, अनुकूलित और एक शाही राज्य बनने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे थे, जहां तक सम्राट प्रत्यक्ष राजनीतिक शक्ति का प्रयोग करते थे। बौद्ध धर्म राजकीय धर्म बन गया। कहां पर भैया? बौद्ध धर्म राजकीय धर्म कहां बना? चीन में बना। ध्यान सुनना, ठीक है। चीनी भाषा को अभिजात वर्ग द्वारा अपनाया गया तथा इसके माध्यम से चीनी दार्शनिक और साहित्यिक से परिचय कराया गया, जो बौद्धिक जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा था। देखो, ये कह रहे हैं भैया कि चीन में बौद्ध धर्म का बहुत ज्यादा प्रभाव रहा, और कल के वाली क्लास में मैंने आपको बताया था कि जापान पर चीन का प्रभाव बहुत ज्यादा पड़ा। तो भैया जब चीन में बौद्ध धर्म का प्रभाव ज्यादा रहा और चीन में जब बौद्ध धर्म को राजकीय धर्म बनाया गया और चीनी भाषा का प्रभाव जापान पर बहुत ज़्यादा है, बौद्ध धर्म का प्रभाव जापान पर बहुत ज़्यादा पड़ा, तो जापान में चीनी भाषा, बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म को राजकीय धर्म बना लेना, इस प्रकार की चीज़ें उस समय हो रही थी। कब हो रही थी? सात सौ चौरानवे से लेकर के ग्यारह सौ पचासी तक, ठीक है, जब यमातो राज्य था, ठीक है, यानी जापान में बौद्ध धर्म राजकीय धर्म बन गया। चीनी भाषा अभिजात वर्ग की भाषा बनी जापान में, यानी जापान का जो अभिजात वर्ग था, यानी भैया जो अमीर वर्ग था, वह चीनी बोल रहा था। चीनी क्यों? क्योंकि चीन का जो प्रभाव था वह जापान पर पड़ रहा था। क्लियर? आगे देखो, चीनी दर्शन या चीनी साहित्य जो था इससे परिचय कराया, जो बौद्धिक जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा था। इस प्रकार यह वह अवधि थी जब महिला लेखकों ने जापानी भाषा में लिखे साहित्य का उत्पादन किया, चीनी का नहीं। यानी जापान में जो महिलाएं थी वह चीनी का प्रभाव बहुत ज़्यादा था जापान में, लेकिन जो जापान की महिला लेखिकाएं थी उन्होंने चीनी भाषा में नहीं बल्कि भैया जापानी भाषा में साहित्य को लिखा। जापानी काना में लिखी मुराकामी सिबा शिकिबु द्वारा लिखा गया एक उपन्यास जो था जिसमें चीनी पात्र नहीं थे, हियान कुलीन जीवन का तस्वीर पेश करता है। यानी हियान जो था वह कुलीन जीवन की तस्वीर पेश करता था। हियान क्या था? राजधानी थी, ठीक है। हियान जो था कुलीन जीवन की तस्वीर पेश करता था। अरे भैया सिंपल सी बात है, तुम सबने भी पढ़ा होगा ना कि हमारे देश में जो दिल्ली में लोग रहते थे वो सारे बड़े बड़े लोग थे, जब दिल्ली सल्तनत चलती थी या मुगल चलते थे दिल्ली में, तो उसी प्रकार से कहते थे कि जो यमातो राज्य था उसकी जो राजधानी थी हियान थे, वो जो तस्वीर दिखाता था एक प्रकार से जो कुलीन वर्ग था, जो अमीर वर्ग था, जो पैसे वाला वर्ग था, उसकी तस्वीर पेश करता है। इन्हें सबसे महान जापानी लेखक के रूप में देखा जाता था। कुछ हद तक संस्कृति में कालिदास की तरह, अंग्रेजी में शेक्सपियर की तरह। यानी कह सकते हैं भैया कि जापान में अगर मैं बात करूं तो ये जो जिनका मैंने नाम है जापानी में ये जो लेखिकाएं होती थी जो जापानी में लिखती थी, जैसे संस्कृत में कालिदास को बहुत बड़ा कवि माना जाता है, अंग्रेजी में शेक्सपियर को माना जाता है, उसी प्रकार से जो महिलाएं जापानी भाषा में लिख रही थी उनको एक बहुत बड़ा साहित्यकार माना जा रहा था। एक बात ध्यान रखना, जापान पर चीनी भाषा का प्रभाव और जापान पर बौद्ध धर्म का प्रभाव रहा। और ये कहाँ से गया जापान में? ये चीन के रास्ते से गया, क्योंकि चीन पर बौद्ध धर्म का प्रभाव रहा और चीन चीन का जो प्रभाव वह जापान पर पड़ा। और चीन की जो चीनी भाषा थी ना, वह जापान में जो, जापान के जो बुद्धिजीवी वर्ग था या पढ़ा लिखा वर्ग था या अभिजात वर्ग था, उन्होंने भी चीनी उनी बोल रहे थे, ठीक है। आगे देखिएगा, हियान काल का नाम राजधानी के नाम पर रखा गया, यानी हियान जो काल था, हियान काल था, हियान काल चल रहा था। जैसे हम लोग मुगल काल, मौर्य काल, गुप्त काल पढ़ते हैं, वैसे जापान में कौन सा काल चला था भैया? हियान काल। हियान काल के नाम से ही राजधानी का नाम भी हियान रखा गया, ठीक। राजधानी क्या भैया? हियान है, ओके। जिसका प्रतिरूप छंगा की चीनी राजधानी के अनुसार था। हियान काल से पहले के कबीले आधारित समूह उजी को एक साथ लेकर के एक शाही राज्य का निर्माण किया, जो चीन के तंगा राजवंश राज्य सोलह सौ अड़सठ से 907 के नमूने पर आधारित था, लेकिन इसको जापानी विचारों के अनुकूल ढाला गया था। यानी जो हियान राज्य था यह जापानी विचारों के अनुसार था, ठीक है। हियान राज्य, हियान राज्य से पहले जापान में जो समुदाय था वह कबीलों के रूप में रहता था। कबीला समझते हो? अरे जो कबीले उबीले तो बना करके रहते थे, उस प्रकार से रहता था, ठीक है। सम्राट एकमात्र शासक था जिसे चीन के विपरीत दिव्य माना जाता था। यानी कह सकते कि जापान में जो सम्राट होता था, जो भैया जो राजा होता था, उसको क्या माना जाता था? दिव्य माना जाता था। यानी कह सकते देवता मानते थे, भगवान माना जाता था। कई इतिहास में आप सबने पढ़ा होगा ना कि ज़्यादातर जो शासक रहे हैं हिस्ट्री में, सभी ने खुद को खुद को परमात्मा का अवतार या पैगंबर साहब का भेजा गया अवतार, इस प्रकार के लोगों ने जब खलीफा की आपने सुना गया, दिल्ली सल्तनत के जितने सुल्तान थे सब खलीफा से उपाधि लेते थे। इसका मतलब क्या था कि भाई मैं पैगंबर के द्वारा भेजा गया हूँ, या कह सकते हो कि जो मैं शासन चला रहा हूँ वो पैगंबर मोहम्मद साहब के अनुसार चल, यानी आम लोगों की जो आस्था वो बनी रहे, ठीक है। जैसे इसमें आप देवी दैवीय सिद्धांत पढ़ा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से जापान का जो शासक होता था उसको दिव्य माना जाता था। चीन में नौकरशाही अच्छी तरीके से विकसित और मजबूत थी, लेकिन जहां जापानी नौकरशाही संगठित थी परंतु उसके पद वंशा वंशा वंशाकुलित कुलीन जनों द्वारा। देखो करें, चीन में तो जो नौकरशाही थी वो क्या था भैया? मजबूत थी, लेकिन जापान में जो नौकर, जापान में जो नौकरशाही थी या जो लोग शासन कर, जो लोग मंत्री वंत्री बनते थे, जो प्रशासन में रहते थे, जापान में वंशानुगत थी। वंशानुगत मतलब कि मान लो कि <coughs> अगर किसी का फादर राजस्व में है तो उसका बेटा भी राजस्व वाले काम करेगा, इस प्रकार से वंशानुगत थी। एक सैन्य संगठन को विकसित करने के नियम और विनिमय विकसित किए गए। कर संग्रह को एक सामूहिक प्रणाली दंड संहिता और नागरिक संहिता के नाम से जाना जाता था, विकसित हुई। देशों में प्रांतों में, यानी जापान में जो देश थे उसको अलग-अलग प्रांतों में विभाजित, विभाजित किया गया। प्रत्येक को एक राज्यपाल द्वारा शासित, यानी जापान को अलग-अलग प्रांतों में बांटा गया, राज्यपालों में बांटा गया, एक इस प्रकार से जापान को बांटा गया था। और हर जो प्रांत होते थे उनको एक राज्यपाल यानी एक जो चलाने वाला उसको होता था। हालांकि चीन के विपरीत धार्मिक प्रथाओं की एक परिषद अन्य सभी कार्यालयों के ऊपर रखी जाती थी। यानी चीन के थोड़ा हट कर के जैसे चीन का शासन था वैसा जापान का भी शासन है, लेकिन थोड़ा डिफरेंट है। क्या डिफरेंट आता है कि धार्मिक प्रथाओं के लिए, यानी जापान में भैया जो धार्मिक प्रथा होती थी उनके ऊपर एक कार्यालय रखा जाता था, यानी रिलीजियस अगर कोई मैटर होगा तो अलग उसको कोई सोल्व किया जाएगा। आगे देखो, इस अवधि में शासित क्षेत्र ज़्यादातर क्योटो क्षेत्र थे और दक्षिण द्वीप क्यूशू में था, लेकिन सम्राट सेमू, सेमू ने उत्तरी क्षेत्र में मुख्य द्वीप जो था उसको अभियान भेजने शुरू कर दिए और 1725 तक अवधि तक समय तक अगर आप देखोगे तो इस क्षेत्र का उन्होंने क्या कर दिया भैया, दमन कर दिया था। कौन सा? जो क्योटो क्षेत्र था। ठीक है, एक सिद्धांत है जो हर किसी के द्वारा स्वीकार नहीं किया गया कि एमिसी जोमोन ने संस्कृति के लोग थे जिन्हें उत्तर की ओर खदेड़ दिया गया, क्योंकि योयाई लोगों ने जापान के मुख्य द्वीपों पर कब्जा कर लिया था। इन उत्तरी अभियानों ने इस क्षेत्र में अस्थायी कृषि को उन्नत किया। एमिसी भोजन के लिए घुमंतु लोग थे, यानी जापान का कुछ ऐसा समुदाय था जो लोग होते थे घुमंतु थे, यानी आज यहाँ कल वहाँ परसों वहाँ घूमते थे। एमिसी को बाद में जापान के मूल निवासी में एनू के नाम से जाना है। एनू जन जनवादी थे और उनकी भाषा साथ ही साथ संस्कृति प्रथाएं जापानी, जिन्हें उस समय वजीन के नाम से भी बहुत अलग थी, यानी ये जो वहाँ का कह सकते हो कि परमानेंट निवासी माना गया, मूल निवासी कह सकते हो, इनको लोगों को माना जा रहा था। देखो, वास्तव में एक शाही राज्य की संरचना या उसका तमा तामझाम बन गया, लेकिन धरातल पर उसकी शक्ति सीमित थी। यानी जापान में जो शाही संरचना रही वह तो रही, लेकिन धरातल पर उसकी शक्ति सीमित थी। यानी जापान में जो राजा था या जो शक्ति थी उसकी बहुत सीमित थी। इस अवधि की प्रमुख विशेषताओं में से यह है कि भले एक ही सत्ता का तामझाम एक नौकरशाही प्रतिरूप पर आधारित थी, लेकिन भूमि सम्राट की थी, लेकिन पारिवारिक सत्ता व्यापक थी या अलग-अलग रूपों में दिखाई पड़ती। यानी जापान में जो सत्ता थी, सत्ता राजा होता था, लेकिन नौकरशाही के साथ चल, नौकरशाही का मतलब शासन में मंत्री वंत्री दुनिया भर के लोगों को इकट्ठा शासन चलता था, लेकिन जो भूमि होती थी वह सम्राट की होती थी, राजा की जमीन होती थी और पारिवारिक सत्ता व्यापक थी, परिवार की सत्ता होती थी। शाही नियंत्रण में सोएन और की निजी भू संपदा का प्रसार था, लेकिन यह केवल नाम मात्र के शाही नियंत्रण में थी। दो अवधियों में जब सेवानिवृत्त सम्राट का नियंत्रण था, सम्राट सेवानिवृत्त हो जाते थे और एक बच्चे को सिंहासन पर बैठाया। भैया जापान में करें कि जापान में जो राजा होता था ना उसको सेवानिवृत्त, हम बोलते नहीं कि भाई रिटायर हो गए हैं, तो जापान में जो लोग होते थे ना राजा को रिटायर कर देते थे कुछ समय के बाद। जापान में भी राजवंश रहे हैं, राजा महाराजा वहाँ भी होते रहे। तो जापान में जो राजा होता था ना वह सेवानिवृत्त हो जाता, सेवानिवृत्त यानी रिटायर हो जाते थे, ठीक है। इनको क्या इंसी का इंसी नियंत्रण भेजा जाता था। और जो सम्राट सेवानिवृत्त हो जाते थे यानी रिटायर हो जाते थे, एक उनका जो एक बेटा होता था उस एक बच्चे को राजा बनाया जाता था, उसको भैया सिंहासन पर बैठाया जाता था, ठीक है। अभिभावक द्वारा शासन किया जाता था। हाँ, उदाहरण के लिए फूजीवरा परिवार या सेवानिवृत्त सम्राट, तीसरा समुराई दल या गवर्नर के पास सत्ता थी। मान लो कि अगर किसी राजा का बेटा छोटा है या कम समझदार है तो परिवार के जो अभिभावक होते थे वो सत्ता को चलाते। यानी जापान में भैया जो राजा होता था कुछ समय के बाद रिटायर हो जाता था, सेवानिवृत्त हो जाता था, उसका जो बेटा होता था उस बे, उसके बेटे को शासन करवाया जाता था, ठीक है। विद्वानों ने मध्यकालीन काम आ, काम कामकुरा काल के विपरीत हियान जापान को प्राचीन काल के रूप में देखा। यानी ज़्यादातर विद्वान बताते हैं कि जो हियान राज्य है यह जापान का प्राचीन काल था, बहुत पुराना काल माना जाता है। लेकिन यह वर्गीकृत इतिहास में पश्चिमी नमूने का, यानी अगर इतिहास में देखें तो पश्चिम जो उसकी संस्कृति उसकी तरह था। आजकल सी कैमरून हर्ट जैसे विद्वानों का तर्क है कि हियान की कालावधि को दो अवधियों में, यानी जो हियान राज्य था जापान का, उसको हम दो पार्टों में डिवाइड कर सकते हैं। प्रारंभिक काल दसवीं शताब्दी तक, जबकि तंग प्रतिरूप के लेकिन सामंती प्रवृत्तियां विकसित होने लगती हैं। जापान में भी धीरे धीरे क्या रहा था भैया, सामंतवाद। सामंतवाद समझते हो क्या होती है? जब आप आगे अगर हिस्ट्री में मास्टर वास्टर करोगे तो वहाँ पर भी सामंतवाद आएगा। सामंत का मतलब होता है कि राजा के अंदर राजा हो जाना। मान लो कि आप राजा हैं, ठीक है, तो अलग अलग लोगों को कह दो भैया तुम फलानी जगह देखो, तुम फलानी जगह देखो, और हर जगह से राजस्व इकट्ठा करके लाओ। इसको हम बोलते हैं सामंतवाद, इसी को बोला जाता है सामंतवाद, ठीक है। सामंतवाद बहुत बड़ा चैप्टर है। यानी जापान में धीरे धीरे भैया क्या आ रहा था, सामंती प्रवृत्ति विकसित होने लगी। पहले तो राजा होते थे, लेकिन अब राजा क्या करेगा, सामंत बनाएगा। कैसी प्रवृत्ति जापान में? सामंतवाद, सामंती प्रवृत्ति आएगी। इसके उत्तरार्ध में सामंती विशेषताओं को मजबूत देखते हुए, क्योंकि केंद्रीय शक्ति का अपक्षरण हुआ, यानी अब देखो, जब राजा कमज़ोर पड़ता है ना तो सामंती, सामंत को रखता है। जैसे मान लो कि मैं किंग हूँ, मान लो कि आप राजा हैं और बहुत मजबूत राजा हैं, तो तुम कोशिश करोगे भाई कि मैं ही हर जगह की देख रेख करूँ, मैं ही सब जगह जाऊँ, मैं ही, मेरा पूरा शासन नियंत्रण में रहे। मान लो कि आप कमज़ोर पड़ गए या बूढ़े हो गए या उतना बहुत ज़्यादा बड़ा साम्राज्य है, तो आदमी क्या करता है, लोगों को रख लेता, भैया तुम फलानी जगह देख लेना, तुम फलानी जगह देख लेना। यानी देखा होगा ना कि किसी को कहीं का गवर्नर प्रांतों में बांट देना, वहाँ के गवर्नर नियुक्त कर देना, इसको हम बोलते हैं सामंती, सामंतवाद या सामंती अर्थव्यवस्था, ठीक है। क्योंकि अब जो केंद्रीय शक्ति थी, केंद्रीय शक्ति का मतलब जो मुख्य राजा जापान का था, जब उसका अपक्षरण हुआ यानी उसकी शक्तियां कम हुई या कमजोर पड़ा, तो वहां पर जो सामंती व्यवस्था थी वह सामंती व्यवस्था धीरे धीरे जोर पकड़ रही थी। पहले फुजीरा, फुजीरा, फुजी, फुजीवारा परिवार के पास आई, फिर सेवानिवृत्त संप्रभु शासक के पास है। धीरे धीरे जापान में क्या हो रहा था कि भाई वहां पर सामंती व्यवस्था आई। विद्वानों ने तर्क दिया है कि सम्राट और कुलीन वर्ग ने केवल बाह्य हितों के लिए अपनी शक्तियों का समर्पण नहीं किया है। ये कह रहे हैं कि विद्वान कहते हैं भैया कि जो जापान के जो राजा महाराजा थे उन्होंने बाह्य शक्तियों के हितों में, भाई जो बाहर के लोग हैं उनको हितों में अपनी आत्मसमर्पण नहीं किया, बल्कि कुलीन वर्ग ने एक शाही न्यायालय राज्य का निर्माण किया जिसके तहत उन्हें कुछ राजनीतिक कर्तव्य को अनुबंधित किया जो अनुष्ठानिक पर ध्यान केंद्रित थे, जो उस समय समान रूप से राजनीति का महत्वपूर्ण भाग थे। उन्होंने शक्तियों का आत्मसमर्पण नहीं किया, ना ही शक्ति का प्रयोग कैसे विभिन्न तरीके से किया गया, इसको नजरअंदाज। उदाहरण के लिए विद्वानों ने बताया कि राज्यपाल की नियुक्ति सावधानी पूर्वक की गई ताकि राज्य में की आय में कोई विघ्न न पड़े। देखो देखो जापान में करें कि जापान में जब ये सामंती व्यवस्था आ रही थी तो वहाँ के राजा महाराजा जो थे उन्होंने आत्मसमर्पण नहीं किया। ये नहीं कि भैया जिसको सामंत बना रहे हैं, जिसको गवर्नर बना रहे हैं, जिसको राज्यपाल बना रहे हैं, उसको किसी को आए किसी को बना दे रहे हैं, आंख बंद करके बना रहे हैं, ऐसे नहीं बना रहे थे भैया। उसका पूरा सावधानी पूर्वक राज्यपाल बनाया जा रहा था ताकि राज्य की आय में कोई विघ्न न पड़े। जिसे मान लो कि आप किंग हैं, ठीक है, और आप ही किसी पूरे शासन को संभालते हैं, तो आपको मान लो कि साल भर में 10 लाख की इनकम होती है, ठीक है। अब मान लो तुमने सामंत लगा दिए, तुम्हारी इनकम 8 लाख होगी, सामंत ही कुछ खा ले रहा है या कुछ नहीं पहुंचा पा रहा है। यानी इस प्रकार से राज्यपालों को जापान में जो राजा थे इस तरह से नियुक्त करते थे ताकि राज्य की जो आय है उस पर किसी प्रकार का प्रभाव ना पड़े, विघ्न ना पड़े। क्योंकि आज जब हम बिचौलिए रख लेते हैं या सामंत रख लेते हैं तो भैया सामंत जो होगा वो सोचेगा हम भी कुछ कमा लें, तो उस चक्कर में इनकम घट जाती है। अगर वो पूरी लाएगा तो किसान पर शोषण होगा, सिंपल सी बात है ना। तो इस प्रकार से देखिएगा शाही सत्ता स्थापित हुई, लेकिन प्रत्यक्ष शाही शासन लंबे समय तक नहीं। देखो क्या है, जापान में शाही सत्ता तो स्थापित, लेकिन यह लंबे समय तक नहीं चल सका। आगे देखिएगा, फुजीरा फुजीवारा परिवार सात सौ चौरानवे से प्रमुख शक्ति बन गया। उन्होंने इस शक्ति को राज्य संरक्षक के रूप में प्रयोग किया और अपनी पुत्रियों के विवाह जापानी सम्राटों से किए। जापानी इतिहास की मर्मभेदी और अवभृत विशेषता वैध और शक्ति के बीच विभाजन है। सम्राट वैध शासक और शक्ति के स्रोत बने रहे। फिर देखो, जापान में जो राजा थे वह मुख्य शासक बने रहे या वैध शासक बने रहे, शक्ति का स्रोत वही बने रहे। वास्तविक शक्ति का प्रयोग फुजीरा फुजीवारा परिवार द्वारा किया गया। देखो, जो राजा था वह तो मुख्य शक्ति का केंद्र था या शक्ति का स्रोत बना रहा, लेकिन जापान में जो भैया वास्तविक शक्ति थी वो फुजीवारा परिवार द्वारा किया गया, जिसमें सबसे शक्तिशाली फुजीरावारा ये उन्नीस सौ नौ सौ सोलह से एक हज़ार अट्ठाईस ईस्वी तक था, इसको बताया गया। अब हम बात करेंगे हीन काल की संस्कृति, हियान, हियान काल की, ठीक है, हियान काल, ठीक है, इसको देखना जिसको हम पढ़ रहे हैं हियान काल को, देखिएगा। हियान सभ्यता एक अभिजात संस्कृति थी। कह रहे भैया हियान, हियान जो काल था या हियान, हियान क्या था, उनका राजधानी थी, या हियान वो समय था, हियान काल उसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो हियान काल जो था वह अभिजात संस्कृति थी, यानी भैया अमीरों की संस्कृति, कल्चर था ये करें, ठीक है, ठीक है, किसका था, अभिजात, अमीर आदमी, जिसे एक हजार दरबारियों ने बनाया और चलाया था। यानी हियान जो संस्कृति थी भैया एक हजार दरबारी, दरबारी समझते हो जो दरबार में राजा के यहाँ जाते थे, ठीक है, बनाया चला। दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी के दौरान इस संस्कृति ने अत्यधिक परिष्कृत सौंदर्य दर्शन का निर्माण किया। यानी कह सकते हो कि जब हियान संस्कृति थी उसमें भैया सौंदर्य बहुत ज़्यादा सुंदरता थी। यानी भाई मान लो कि जब अभिजात वर्ग होगा तो अमीर वर्ग होगा तो भाई साज सज्जा और ठाट बाट तो देखने को तो मिलेगा ही मिलेगा ना। हालांकि भौतिक जीवन बेहद सरल और सादगी था। देखो हियान जो सभ्यता है वह जरूर अभिजात वर्गों की रही, लेकिन उनका जो जीवन था, जो लाइफ था, वह बहुत सरल था या सादगी वाला था, ठीक है, जीवन सरल था और सादगी पसंद था। अरहर, चावल, सब्जी और बहुत कम मांस और मछलियां थी। यानी भैया आहार में अगर मैं बात करूं कि ये जो संस्कृति थी ये सब्जी, चावल और बहुत कम मांस मछली इनका प्रयोग होता था। चाय को चीन से केवल नौवीं शताब्दी में लाया गया। यानी जापान की अगर बात करूं तो नौवीं शताब्दी के बाद ही कहां पर चीन से लाया गया था, किसको, चाय को, जिसका उपयोग केवल दवा के रूप में किया जाता था। यानी चीन से भैया जो जापान में चाय आती थी उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता था, दवाई के लिए। बैलगाड़ी परिवहन, परिवहन का प्रमुख रूप थी। यानी जापान में उस समय जो हियान संस्कृति थी वो बैलगाड़ी का प्रयोग करते थे। जहाज सरल थे और सुरक्षित रूप से समुद्र के पार यात्रा नहीं कर सकते थे। यानी जहाज तो बहुत सिंपल होते थे लेकिन समुद्र पार नहीं जा सकते थे, लेकिन उन्हें तट तक आना पड़ता था। यानी तट तक आते थे लेकिन वो समुद्र पार नहीं कर सकते थे।
बौद्ध धर्म राज्य का धर्म बन गया, यानी उस समय जो हियान संस्कृति है या हियान जो राज्य है उसका जो बौद्ध धर्म था वह राजकीय धर्म बना। पहले के लोकप्रिय धार्मिक व्यवहार का पूरा समुच्चय शिंतो बौद्ध धर्म का भाग बन गया। दोनों के बीच संबंध जटिल है। शास्त्रीय जापान में सी नातो शब्द का उपयोग शायद ही कभी किया गया, लेकिन जब किया गया तब इसका प्रयोग केवल लोकप्रिय धार्मिक व्यवहार, इस शब्द का प्रयोग देवताओं के मार्ग के रूप में होने लगा। यह बौद्ध धर्म के प्रभाव के कारण हुआ क्योंकि बौद्ध धर्म बुद्ध का मार्ग है। सी सिंतो का विकास हुआ क्योंकि यह बौद्ध धर्म से जुड़ गया और जल्द ही देवता या कामी की पहचान बुद्ध के रूप में जाने जाने लगी। यानी जापान में भैया किसका, बौद्ध धर्म का प्रभाव बहुत आगे बढ़ा। कब? हियान संस्कृति या जो हियान राज्य था बौद्ध धर्म का। और जापान में बौद्ध धर्म कहाँ से गया? चीन से गया है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। आगे देखिएगा, बौद्ध धर्म कोरिया के माध्यम से, देखो क्या करें, बौद्ध धर्म जो था कोरिया के माध्यम से चीन से जापान में आया, यानी कोरिया के माध्यम से कहाँ से आया भैया? चीन से जापान में पहुंच गया। बौद्ध धर्म ने नए शाही राज्य के लिए धार्मिक नींव प्रदान की। 1740 के दौरान सम्राट सेमू ने टोडराई जी का निर्माण किया, जो एक बौद्ध मंदिर था जो अपने समय की सबसे बड़ी लकड़ी की संरचना के कारण प्रसिद्ध था। प्रारंभ में कई कु, कुकाई द्वारा स्थापित और भिक्षुक जो थे उन्होंने स्थापित करे या सत्य शब्द जो बौद्ध संप्रदाय का समर्थन किया। साई, साइकोई को ने अपनी शिक्षाओं से लोटस सूत्र के आधार बनाते हुए एक धार्मिक प्रणाली तैयार की, जिसकी मान्यता अगर हम देखेंगे तो ध्यान और विश्वास का निर्माण तक रही। ये दोनों संप्रदाय नौवीं और दसवीं शताब्दी में फूले और ही, हियान और अभिजात वर्ग पर इनका अनुग्रहण किया। यानी कह सकते हो जो हियान अभिजात वर्ग था उस पर बौद्ध धर्म का प्रभाव रहा। और कह सकते हैं हियान जो संस्कृति थी भैया, उन्होंने बौद्ध मंदिर बनवाए, बौद्ध मठ बनवाए, बौद्ध चीज़ों को बढ़ावा दिया, राजकीय धर्म घोषित कर दिया। ठीक है, गव स्टेट ने क्या उसको क्या रिलीजन को क्या बना, स्टेट रिलीजन बन गया। ठीक है, राज्य का धर्म बन गया। कौन? बौद्ध धर्म। कहाँ भैया? जापान में बन गया। कहाँ से गया था? कोरिया के माध्यम से और चीन से जापान में पहुंच गया था बौद्ध धर्म। जैसे जैसे बौद्ध धर्म अभिजात वर्ग से लोगों में फैला, जैन, जोड़ो और निचोरिन जैसे नए आंदोलन विकसित हुए। तेरहवीं शताब्दी तक बौद्ध धर्म केवल अभिजात वर्गों तक सीमित नहीं था, बल्कि लोगों के राजनीतिक और धार्मिक जीवन का हिस्सा बना। नहीं, बौद्ध धर्म शुरू में जापान में अभिजात वर्ग तक रहा, लेकिन धीरे धीरे यह आम लोगों तक फैल गया और आम लोगों की राजनीतिक और धार्मिक जीवन का हिस्सा बना। कौन बना भैया? बौद्ध धर्म।
ठीक है, बौद्ध मठ शक्तिशाली केंद्र थे, यानी बौद्ध मठ भी बने जापान में, जो भिक्षुओं और सामान्य अनुयायियों को एक साथ ला रहे थे और कभी-कभी शासक वर्ग की शक्तियों का टकराव भी था। जो शासक वर्ग था वह इसमें हमें टकराव भी देखने को मिलता है। आगे देखिएगा, जापान में बौद्ध धर्म के प्रवेश से यह एक गूढ़ और कुलीन वर्गीय धर्म से आगे चल करके प्रसारित होकर एक, एक लोगों का धर्म बन गया। यानी आगे चल करके जो बौद्ध धर्म था वह एक लोगों का धर्म बना। आगे चल के चीन के साथ जापानी शुल्क और व्यापार संबंध 800 के बाद बंद हो गए थे और 1274 से 1281 में चीन के विकसित होते कबीलाई खान ने दो आक्रमण चालू किए। पहला मंगोल आक्रमण धरातल के परीक्षण के लिए और दूसरा जापानी तैयारी के आक्रमण आंशिक रूप से पराजित किया था, लेकिन इसलिए क्योंकि वह एक प्रचंड तूफान ने जहाज़ों को व्यापक नुकसान पहुंचाया। इसे 20वीं शताब्दी तक का सबसे बड़ा समुद्री अभियान बताया है। ऐसा लगता है कि किसी भी तरह जापानी जीत ही गए, लेकिन मंगोल जहाज़ों को नष्ट करने वाली दिव्य पावन एक प्रमुख पौराणिक घटना बन गई, जिसका उपयोग कुछ लोगों द्वारा रेखांकित किया गया कि जापान किस प्रकार देवताओं द्वारा संरक्षित था। द्वितीय विश्व युद्ध के अंतिम दिनों में जब जापान के संसाधन खत्म होते जा रहे थे, ध्यान सुना, द्वितीय विश्व युद्ध में जब जापान के संसाधन खत्म होते जा रहे थे उसे बेधड़क उपयोग किए, जैसा कि आत्मघाती हमलावरों का एक दस्ता खड़ा किया जिसका नाम कमोकई पायलट था। इन युवकों का जबरदस्त जबरदस्ती मन इस तरह बदल गया कि वे अपने विमानों को उनके लक्ष्यों में दुर्घटनाग्रस्त करा दें। वह बम मानव बम की तरह काम करते थे। यानी कह सकते हैं जापान में, मेरी बात ध्यान सुना, जापान में जो बौद्ध धर्म था वो बहुत फला फूला, जब बहुत ज़्यादा उसका विकास हमें देखने को मिलता है, ठीक है, जापान में, ठीक है। दूसरा क्या था कि जापान पर चीन ने हमला किया, ठीक है, दो बार, एक बार तो दो बार वो किसी तरह से बच गया। एक बार जब वो बचा तो उसको उन लोगों ने बोला कि ये भाई पौराणिक घटना हुई, बहुत चमत्कार वमत्कार हो गया है इस में। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध जब हो रहा था जापान के साथ, तो जापान को लगता था कि बौद्ध धर्म है, ये बौद्ध धर्म है उससे बच जाएंगे या आत्मा, नहीं कह सकते धर्म का प्रभाव जापान पर बहुत ज़्यादा रहा है और खासकर बौद्ध धर्म का प्रभाव हमें वहाँ पर ज़्यादा दिखाई पड़ता है। और चीन ने क्या किया था, जापान पर हमला भी किया था, ठीक है। और जापान पर पहला जो आक्रमण था और मंगोलो धरातल की परीक्षण करने के लिए, दूसरा जापानी तैयारी के आंशिक रूप से पराजित कर दिया था, ठीक है, ठीक है। क्योंकि एक चीज इस बात को भी ध्यान रखना, जापान पर चीन का प्रभाव, चीन की संस्कृति का प्रभाव, चीनी भाषा का प्रभाव या चीनी विचारों का प्रभाव, इनका भी हमें बहुत दिखाई पड़ता है। देखो आठ सौ, आठ सौ, आठ सौ सदी ईस्वी तक अगर हम देखें तो जापान के साथ जो सीमा शुल्क था, जो व्यापार था चीन का, लगभग लगभग बंद हो गया था। नहीं, जापान और चीन के जो संबंध थे वह बहुत अच्छे नहीं रहे हैं।
इस बात को ध्यान में रखना, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध में भी जापान को लगता था कि भाई उसके संसाधन खत्म होते जा रहे थे, तो बे बेधड़क उन्होंने उपयोग किए। आत्मघाती हमलावरों का एक दस्ता खड़ा किया जिसका नाम उन्होंने किमोकेज पायलट था। इन युवकों का जबरदस्ती मन इस तरह बन गया था कि वे अपने विमानों को उनके लक्ष्य में दुर्घटना ग्रस्त करा दे, मानव बम की तरह काम करते। नहीं, जापान के लोग एक प्रकार से बहुत लड़ाके हैं, बहुत उस टाइप से इन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वार लड़ा था, लेकिन बाद में आपको पता होगा सेकेंड वर्ल्ड वार का क्या निकला था, ठीक है। इसमें एक पार्ट मैंने और बोला था क्योंकि वो थोड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन था, उसको भी हम देख लेते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। वो मैंने आपको बोला था ये जो है तोकुगावा शासन, तोकुगावा की शक्ति का उद्भव किस प्रकार हुआ। 1.10 देखो, जब हिदोयोशी की मृत्यु हुई तब तोकुगावा ईसु की किसी अन्य दमाइयों ने दुगनी बड़ी जोत के साथ दो टू पॉइंट थ्री मिलियन कुकू, कुकू के साथ सबसे शक्तिशाली दमाई थे। तोकुगावा ईसु 1242 से 1616 में अगर आप देखोगे पूर्वी जापान में शक्तिशाली थे। ये तोकुगावा से शक्ति कैसे उद्भव हुई, ठीक है। उनके हिदोयोशी के साथ संबंध में उतार चढ़ाव देखे गए, लेकिन जब दोनों ने महसूस किया कि टकराव ठीक नहीं होगा, हिदोयोशी की मृत्यु के बाद ईसु ने अन्य दमाइयों के साथ एक संगठन बना करके अपना वर्चस्व स्थापित किया और उन्होंने 20 अक्टूबर 1600 को सीकू गहरा के मैदान पे अपने प्रतिद्वंदियों को हराया। इस गठबंधन के बल पर तोकुगावा या ईसु को 1603 में सुगुन नियुक्त किया गया और नेता के रूप में इनकी सत्ता की पुष्टि हुई। ईसु के बाद वह वर्णों में महिमा मंडन किया, जिससे इसके उत्तराधिकारियों के काम को काफ़ी हद तक नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन उन्होंने तोकुगावा शासन की नींव रखने में प्रमुख भूमिका, यानी आगे चल करके तोकुगावा शासन को बहुत डीपली में और बहुत ज़्यादा पढ़ने को मिलेगा। जो मैंने अभी आपको बताया ना, शास्त्रीय जापान का निर्माण, ठीक है भाई, जापान का निर्माण कैसे हुआ और उसमें तमाम तरह की बातें थी, तमाम तरह के जो पॉइंट थे उसको भी मैंने पूरी तरीके से आपका जो था उसको एक्सप्लेन करके बताया कि भाई शास्त्रीय जापान का निर्माण कैसे हुआ या शास्त्रीय जापान के निर्माण में किस प्रकार की भूमिका रही, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर है, क्योंकि बेसिक अगर आप समझेंगे तो अभी तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि जापान में आज ही मैंने क्लास में बताया कि जापान के इतिहास को तीन भागों में बांटा गया है, वो आप बात को रखोगे क्योंकि एग्जाम में वो सारे पॉइंट को लिखना, इन सारे हेडिंग को लिखना है, थोड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। एक चीज़ मेरी बात ध्यान रखना, इसमें कुछ ऐसे नाम हैं, कुछ नेम होंगे, थोड़ा आपको अटपटा रहेगा क्योंकि याद करना में थोड़ा मुश्किल रहेगा, तो इसलिए आप इसके, मैं एक चीज़ बताऊँगा ना, इसका पूरा इसका कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट देखो, वैसे भी IGNOU में आप जो BAG का पेपर लिखेंगे ना, IGNOU में जो पेपर लिखा जाता है ना, पेपर को कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। हेडिंग पता है, हेडिंग लिख दिया, कंसेप्ट लिख दिया, हेडिंग को एक्सप्लेन कर दिया, नंबर मिल जाएगा। यानी मेरा कहने का मतलब होता है कि एग्ज़ाम पास करना आसान है, मैं ये कहता हूँ, ठीक है। बेस ऑन रेगुलर, रेगुलर में अगर मैं बोलूँ रेगुलर कोई कॉलेज है, हाँ यहाँ पर बैक बहुत लोगों की आती है, बैक आने का रीज़न क्या, पढ़ाई नहीं करते हैं या उनको कंसेप्ट क्लियर नहीं है, दो दिन पहले पढ़ते हैं, रीज़न है, ठीक है। जो फेल हो रहे हैं या पेपर को लिखना नहीं आता, ये भी बड़ा कारण है। बहुत लोगों को तो लिखना ही नहीं आता, पेपर एग्ज़ाम को कैसे लिखा जाता है, ठीक है, ये भी बहुत बड़ा कारण है, ठीक है। देखो एक सिंपल सी मैं बात बताता हूँ, अगर आपको पेपर लिखना आता है, अगर आपको कंसेप्ट पता है तो आप दो दिन में पास कर लेंगे। बहुत लोगों का देखा होगा ना, कोई कोई जो बच्चा होता है ना, सिर्फ दो दिन पढ़ाई करता तब भी पास हो जाता है, और कुछ लोग महीने पढ़ाई नहीं, तो आपको लिखना आना चाहिए और को कंसेप्ट पता है। जैसे मैंने, मैं जैसे सिंपल सी बात करूँ, जैसे हम शास्त्रीय जापान का हमने पढ़ा, दुनिया भर की उसमें हमने बातें की, ठीक है, तो उसमें मुख्य मुख्य बातें क्या थी? अरे मुख्य मुख्य बातें भैया, जैसे मैं बात करूँ कि जैसे तू हम शास्त्रीय जापान का निर्माण पढ़े थे, उसमें बौद्ध धर्म को राजकीय धर्म घोषित कर दिया, बौद्ध धर्म का बहुत भैया दुनिया भर का प्रभाव रहा, ये रहा वो रहा, सब हमने दुनिया भर की उसमें बातें की। तो वो जो हमने, या अब जैसे हियान संस्कृति क्या थी, संस्कृति में हमने दुनिया भर की बातें की ना, तो हियान संस्कृति लिखो, हेडिंग बनाओ, उसमें कई सारे पार्ट बता दो, भैया बैलगाड़ी चलता था, ये होता था, और फलाना होता था, ये होता था। इस प्रकार के जब आप पार्ट बनाएंगे, इस प्रकार के हेडिंग बनाएंगे, अगर आप लिखेंगे तो सिंपल सी बात है कि बीस नंबर का क्वेश्चन है, तो उसके लिए आपको चार से पाँच पेज लिखना हो, चार से पाँच पेज हेडिंग के साथ लिखो। हेडिंग को बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं, दो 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 तीन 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 लाइन भी या चार लाइन भी एक्सप्लेन करोगे तो काम चल जाएगा। यानी हेडिंग बनाओ और एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा पढ़ के, एक चीज़ मैं बता दूं, बहुत ज़्यादा पढ़ के जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, यानी जो पूछा जा रहा है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि बहुत डीप में पता हो या बहुत ज़्यादा पता हो, ये नहीं, आपको हेडिंग पता है और हेडिंग को एक्सप्लेन करना पड़ता है। एक ट्रिक है एग्जाम की, IGNOU के एग्जाम को पास करने के समझो एक ट्रिक चलती है, ठीक है, जिनको पता वो हो जाता है। वही मैंने बताया ना कि आपको कंसेप्ट पता है, कंसेप्ट आप लिखिए और एग्जाम का पेपर, एक पेपर को आपको लिखना आता है, ठीक है, और एग्जाम पास करना बहुत आसान है, ठीक है। साठ सत्तर नंबर आराम से आ जाएगा, ठीक है। मैंने बोला ना साठ सत्तर नंबर आराम से आ जाता है, सिर्फ आपको कंसेप्ट पता हो, यानी आप पूरी किताब पढ़ लें और ठीक ठाक रिवीजन कर लें तो आराम से साठ सत्तर नंबर आ सकता है। हाँ, लेकिन एक चीज़ है, लिखना आना चाहिए फर्स्ट है, ठीक है।